What's up everyone, welcome back to the channel. तो जिन बच्चों के एग्जाम खत्म हो गए हैं, I guess उन्होंने आराम कर लिया होगा। जिनका कल कंप्यूटर का एग्जाम है उनके लिए माय ऑल गुड विशेस। बिल्कुल फोड़ देना यार जैसे बाकी एग्जाम फोड़े हैं। अभी बारी आ गई है जिंदगी के अगले पड़ाव पे बात करने की, क्योंकि हमारी ट्वेल्थ के तो चीज़ें हो गई हैं। सर अब कॉलेज एडमिशन कैसे होगा, तो मैं डिस्कस करने वाला हूं अबाउट CUET। बहुत सारी अच्छी चीज़ें आपको बताऊंगा, आगे की प्लानिंग करते हैं और कैसे हमें अच्छा कॉलेज मिलेगा, वो सारी ही चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करते हैं। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं और समझते हैं कि अब आगे नेक्स्ट स्टेप क्या होगा, कैसे हमें आगे बढ़ना और किस तरीके से चीज़ें सॉर्ट करनी है। चलिए जल्दी से let's begin. So guys, जो बच्चे अभी ट्वेल्थ में आए हैं, तुम लोग भी चिंता मत करो, तुम्हारे लिए भी एक खास वीडियो रात को आठ बजे आ रहा है, ठीक है। तुम्हारा भी काम स्टार्ट करने वाला हूँ, बिल्कुल स्ट्रेस फ्री हो जाओ, बिल्कुल टेंशन फ्री हो जाओ। और जो ट्वेल्थ कर चुके हैं अपने जूनियर्स को बता देना भाई किस तरीके से हमने मेहनत करी है और कैसे हम हर साल मेहनत करते हैं, वैसे भी करते चलेंगे। अब बात करते हैं व्हाट्स नेक्स्ट आफ्टर ट्वेल्थ, क्या-क्या आपको करना है, किस तरीके से चीजें होती हैं, ठीक है। तो देखो बच्चों, आफ्टर ट्वेल्थ आपके पास मल्टीपल ऑप्शंस होते हैं अपने करियर को अच्छा बिल्ड करने के लिए, ठीक है। सबसे पहली चीज होती है आप ग्रेजुएशन करते हो और कुछ बच्चे जाते हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की तरफ। सर कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स मतलब, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स मतलब हो गया जो बच्चे C A, C S, C M A, A C C A, C F A और भी बहुत सारे हो सकते हैं, जैसे कुछ बच्चे I P M के लिए जाएंगे, है ना। तो मल्टीपल बच्चों के अलग-अलग करियर चॉइसेस होती हैं। तो ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन है। कुछ बच्चों के पास होता है ये दोनों करना, जो साथ में दोनों चीजें करते हैं, ग्रेजुएशन भी करते हैं साथ में कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की भी तैयारी करते हैं। क्योंकि ग्रेजुएशन में हमारे सर कौन-कौन से ऑप्शंस आ जाते हैं, हमारा Bcom आ गया, Bcom ऑनर्स आ गया, BBA आ गया, बीसीए आ गया, इको ऑनर्स आ गया। उसके अलावा और भी बहुत सारी ऐसी स्ट्रीम्स हैं जो हमारे कॉमर्स वाले स्टूडेंट्स बेसिकली सेलेक्ट करते हैं, राइट। अब ये ऑप्शन है, ये ऑप्शन है, दोनों ऑप्शन है, तो तीन यहाँ पे कॉम्बिनेशंस बच्चे बनाते हैं। अब सर यहाँ पे ग्रेजुएशन में एडमिशन कैसे होता है, तो देखो यहाँ पे एडमिशन भी दो तरीके के हैं। एक डायरेक्ट एडमिशन होता है, कुछ यूनिवर्सिटीज ऐसी हैं जो डायरेक्ट एडमिशन देती हैं। डायरेक्ट एडमिशन मतलब ट्वेल्थ के बेसिस पे, या फिर उनका अपना कोई एग्जाम होता है, एंट्रेंस एग्जाम, कोई इंटरव्यू होता है, वैसे होता है। या फिर एक ऑप्शन होता है CUET जितनी भी हमारे पास सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं, मेजॉरिटी ऑफ द यूनिवर्सिटीज जिसके अंदर फीस नेग्लिजिबल होती है क्योंकि गवर्नमेंट यूनिवर्सिटीज हैं, बेनिफिट्स बहुत अच्छे होते हैं, प्लेसमेंट्स बहुत अच्छी होती है, वैल्यू बहुत अच्छी होती है। तो ऐसी यूनिवर्सिटीज जिनकी प्लेसमेंट्स अच्छी हैं, जिनकी वैल्यू बहुत है, जहां पे अपॉर्चुनिटीज बहुत हैं और फीस बहुत कम है, ऐसी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में जाने के लिए आपको एक एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करना होता है जिसका नाम है CUET, ठीक है। अब CUET में सर हमारे पास क्या-क्या मेन कॉम्बिनेशंस होते हैं। देखो कॉम्बिनेशंस बहुत सारे होते हैं बच्चों, बट मेन जो कॉम्बिनेशंस हैं वो दो हैं। या तो आप English plus general test clear करोगे या फिर आप इंग्लिश प्लस अकाउंट्स या मैथ्स में से एक, अकाउंट्स या मैथ्स में से एक और कोई भी दो डोमेन जो कि हमारे कॉमर्स वाले बच्चे ज्यादातर इकोनॉमिक्स और बिजनेस स्टडीज लेते हैं क्योंकि वो उनके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स होते हैं। तो ये दो कॉम्बिनेशंस बच्चे आपके होते हैं CUET क्लियर करने के लिए, ठीक है। तो CUET का एग्जाम कब होगा सर? CUET के फॉर्म्स आपने फिल कर दिए होंगे, मुझे पूरी उम्मीद है। मैं बेसिक से इसलिए बना रहा हूं ताकि मैं बच्चों को क्लैरिटी दे पाऊं, जो कि मैं हमेशा से चाहता हूं, राइट। अब देखो CUET का फॉर्म आपने फिल कर दिया, एग्जाम आपका कब होगा? शिफ्ट्स में होता है, हर बच्चे का अलग डेट पे होता है, लेकिन ट्वेंटियथ मई से थर्टीएथ मई के बीच में आपका एग्जाम हो जाएगा। तो आपके पास तैयारी करने के लिए, देखो तैयारी क्या है, हम लोगों का जो मेजर है इंग्लिश की आपको अच्छी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। अगर आप इस कॉम्बिनेशन में जा रहे हो तो आपको जनरल टेस्ट की अच्छी प्रिपरेशन करनी पड़ेगी। ये चीजें आपने ऑलरेडी पढ़ी हुई हैं, तो इसमें you just have to understand कि अब वो लेवल तक जाना है। एक बेसिक लेवल आपने पढ़ा हुआ है, आपको जाना है कॉम्पिटिटिव लेवल पे। तो यहां पे क्वेश्चंस कौन से होंगे, अच्छे लेवल के क्वेश्चंस। एक आइडियोलॉजी आपको चाहिए, गाइडेंस आपको चाहिए कि सर ट्वेल्थ तो कर लिया, CUET तो कंप्लीटली ऑब्जेक्टिव है, सारे एमसीक्यू हैं, कैसे टाइम पे पूरा होगा, वो एक अपने आप में चैलेंज है। उस चीज पे तुम्हें गाइडेंस की जरूरत है, उस चीज पे तुम्हें हेल्प की जरूरत है। तो टेंशन किस बात की भाई, मैं हूं ना तुम्हारे पास, तो बिल्कुल स्ट्रेस फ्री रहो। तो देखो अब सर आप क्या ऑफर कर रहे हो, ये तो आपने मुझे समझा दिया, सब हमें समझ में आ गया, सारी चीजें क्लियर हो गई। अभी आपका क्या इस पे ओपिनियन है? देखो बच्चों, जो हमारे स्टूडेंट्स अब फर्दर ग्रेजुएशन में जाने वाले हैं, तो ग्रेजुएशन के लिए मेरा यूजी वाला चैनल है Rajat Arora UG and competitive exams, जिसके अंदर मैं Bcom, BBA, Bcom honours level के लेक्चर्स वहाँ पे अपलोड करता हूँ। आपको नॉर्मली जाके सब्सक्राइब करना है, जैसे आप अभी यूट्यूब पे पढ़ते आए हो वैसे आप वहाँ पे भी पढ़ सकते हो। ग्रेजुएशन लेवल पे आपको पढ़ना सब खुद ही है, हर यूनिवर्सिटी के अलग-अलग चैप्टर्स होते हैं, अलग-अलग सिलेबस होता है, तो जो आपको मैच्ड मिले आप वहां से आराम से पढ़ाई करो। तो चैनल सब्सक्राइब कर लेना, आपके लिए बहुत यूजफुल रहेगा। उसके बाद सर जो CUET की प्रिपरेशन है, वो CUET प्रिपरेशंस का क्या करना है? तो बच्चों ये CUET की प्रिपरेशंस मैं स्टार्ट करने जा रहा हूं फिफ्थ ऑफ अप्रैल से। आज फर्स्ट ऑफ अप्रैल है, ठीक है। तीन चार दिन मुझे थोड़ा सा चीज़ें प्रिपेयर करने में, आ, अच्छे प्रॉपर चीज़ें निकालने में, अच्छे क्वेश्चंस निकालने में, एक शेड्यूल बनाने में, मैं बहुत अच्छे तरीके से CUET की प्रिपरेशन आपके कराने वाला हूँ। CUET जो बच्चे मेरे से लाइव फेस टू फेस पढ़ना चाहते हैं, मतलब ऑनलाइन क्लासेस में पढ़ना चाहते हैं, उसके लिए हम लोगों का CUET का कोर्स ऑलरेडी आउट है। ऑलरेडी बहुत सारे स्टूडेंट्स ने एनरोल भी कर लिया है, जो हमारे पहले लाइव स्टूडेंट्स थे, जो पूरे साल ट्वेल्थ में हमारे से लाइव पढ़े हैं, उन लोगों ने ऑलरेडी एनरोल कर लिया है। आप लोगों को मैं इसलिए बता रहा हूँ, अगर आपको मेरी लाइव क्लासेस के बारे में नहीं पता और आप लाइव पढ़ना चाहते हो तो CUET का कोर्स इज लाइव। अब CUET के कोर्स में सर क्या-क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ बच्चों पढ़ाई नहीं होती। देखो पढ़ाई तो एक नॉर्मल बात है, पढ़ाई तो आपको करनी ही है, क्वेश्चंस तो आपको करने ही हैं। मेन चीज होती है सर फर्दर गाइडेंस, आगे कॉलेज की प्रेफरेंस लिस्ट कैसे बनेगी, आगे फॉर्म कैसे भरा जाएगा, मुझे कौन सा कॉलेज ऊपर रखना है, कौन सा कॉलेज नीचे रखना है, मेरे लिए अच्छा सिलेक्शन क्या हो सकता है। तो बहुत सारी गाइडेंस होती हैं और हम लोग एक अच्छे काउंसलर को हायर करके भी बहुत अच्छी पेमेंट करते हैं। कई बार काउंसलिंग के लिए एक अच्छे काउंसलर पाँच हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, पचास पचास हज़ार रुपये तक भी काउंसलर्स लेते हैं सेशंस के लिए। तो हम लोगों का कोर्स में क्या क्या चीज़ें होती हैं मैं आपको लाइव पढ़ाऊंगा, ठीक है। डेली क्लासेस होंगी, डेली मतलब Monday to Friday five days a week मैं पढ़ाता हूँ, क्लासेस होती हैं। लाइव क्लासेस हुआ करेगी बच्चों, दिन में हुआ करेगी, बारह बजे से दो बजे तक का टाइम रहा करेगा। वो शेड्यूल पूरा आपके पास आ जाएगा। आप लोग के पास मेरा पर्सनल व्हाट्सएप नंबर होगा, आपके डाउट्स भी अच्छे से सॉल्व किए जाएंगे। कोई भी प्रॉब्लम आती है तो वी आर here, right. मेरी पूरी टीम बैठी है आपको हर तरीके से असिस्ट करने के लिए। तो उसके अंदर एवरीथिंग इज देयर, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप मेरे से डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हो, डायरेक्टली मुझे रीच आउट कर सकते हो, कॉल कर सकते हो, मैं आपकी सेवा में उपस्थित रहूंगा, राइट। तो ये सारी ही चीज़ें मैंने अपने CUET का जो लाइव कोर्स है उसके बारे में बता दी। But of course that is a paid course, और मैं हमेशा से बच्चों को एक साथ लेके चलता हूं, जो बच्चे अफोर्ड कर सकते हैं, जिनकी अफोर्डेबिलिटी है, जिनको लगता है कि यार हम पचास पचास हज़ार रुपये फेस टू फेस CUET के लिए देते हैं, तो हम क्यों ना एक अफोर्डेबल कोर्स उसमें एनरोल करें जो कि आप घर पे बैठ के देख सकते हो। सर उस कोर्स में सब्जेक्ट्स कौन-कौन से हैं? बेटा मेरे वाले तीन subjects, that is accountancy, business studies, economics. मैं अपने सब्जेक्ट्स की गारंटी ले सकता हूँ। 600 नंबर का आपका पेपर होगा, 200, 200, 200, उस 600 की मैं गारंटी ले सकता हूँ। Of course English of course मैं नहीं पढ़ाता, तो वो आपको सेपरेटली खुद से करना होगा। हाँ मैं आपको गाइड जरूर करूंगा कि कैसे करना है, राइट, बट मैं उसको पढ़ा नहीं पाऊंगा, वो आपको खुद से करना है, सही है ना। तो जितने भी बच्चे हमारे इस पर्टिकुलर चीज में जाने वाले हैं, इसके अंदर जाने वाले हैं, जो कि हर अच्छे कॉलेज के लिए, अगर आप Bcom या Bcom ऑनर्स एम कर रहे हो, आप S R C C M कर रहे हो, हिंदू कॉलेज, हंसराज कॉलेज, रामजस, किरोड़ीमल, कोई भी नॉर्थ कैंपस, दिल्ली यूनिवर्सिटी या किसी और यूनिवर्सिटी का भी अच्छा कॉलेज जिसमें ये कॉम्बिनेशन लगता है, तो अकाउंट्स, बी एस टी, इकोनॉमिक्स तुम मेरे पे छोड़ दो, टेंशन फ्री होके तुम लोग एनरोल कर सकते हो। लिंक्स मैं सारे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, आप डायरेक्टली जाके एनरोल कर लेना। अभी 15% Discount उस पर चल रहा है, 3 दिन में वो कोर्स बंद हो जाएगा क्योंकि फिफ्थ से तो क्लासेस स्टार्ट हो रही हैं, तो यही 3 दिन है, एनरोल कर लो। दूसरी बात सर, जो बच्चे एनरोल नहीं कर सकते उनका क्या, क्या आप उनका ध्यान नहीं रखोगे? बिल्कुल रखेंगे बेटा, क्यों नहीं रखेंगे। तो जिनके लिए अफोर्डेबिलिटी है वो तो CUET लाइव कोर्स में एनरोल कर सकते हैं। जिनके लिए बच्चों अफोर्डेबिलिटी नहीं है, जो बच्चे वीकर सेक्शन से आते हैं, जिन बच्चों को कुछ प्रॉब्लम्स हैं या जो ऑलरेडी कहीं एनरोल कर चुके हैं, अब उनके पास पेरेंट्स अलाउ नहीं करेंगे या कुछ भी इश्यूज है, उनके लिए बच्चों फ्री CUET। जैसे मैंने क्लास ट्वेल्थ में आपका साथ दिया है, उसी तरीके से CUET में भी उतना ही साथ दूंगा बच्चों, ऐसी कोई बात नहीं है। मेरे लिए दोनों चीज़ें हमेशा ऑप्शंस रहते हैं। बच्चे मुझे हमेशा बोलते हैं आपसे लाइव पढ़ना है तो आ जाओ यार लाइव पढ़ लो, रिसोर्सेज लगते हैं, आपके घर पे नोट्स भेजने होते हैं, सैम्पल पेपर्स भेजने होते हैं, कॉस्ट आती है, फैकल्टीज हैं, तो इसलिए मुझे कुछ ना कुछ चार्ज करना पड़ता है, that is why ये चीज़ है, ठीक है ना। अब अगर सर हमें आपके फ्री नोट्स नहीं चाहिए, हमें कोई फैकल्टी सपोर्ट नहीं चाहिए, हमें आपको कोई कॉल नहीं करनी, हमें आपसे कोई व्हाट्सएप डायरेक्ट टच नहीं चाहिए, हमें तो आप सिर्फ क्वेश्चंस करा दो, तैयारी करा दो CUET की, जैसे आपने ट्वेल्थ की कराई है, वो सारी चीज़ें भी मैं कराऊंगा फॉर श्योर। तो वो सारी चीज़ें बच्चों फ्री CUET हमारे CUET वाले चैनल पे आ रहा है। CUET वाले चैनल का लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। अगर आप लोग सर्च भी करोगे Rajat Arora CUET तो भी आपके पास चैनल आ जाएगा, उसको सब्सक्राइब कर लो। मैं फिफ्थ अप्रैल से ही फिफ्थ अप्रैल से ही इस चैनल पे भी आपको पूरा, जैसे जीएनजी सीरीज कराई थी ना 21 डेज, उसी तरीके से एक नया सीरीज CUET के लिए लेके आऊंगा जिसके अंदर सब कुछ कवर करेंगे हम रिगार्डिंग CUET। मेरे तीनों subjects accountancy, business studies, economics, हम सब कवर करेंगे। तो you have to just go to description, आपको वहां पे CUET का चैनल मिल जाएगा। CUET के चैनल को जाके जस्ट सब्सक्राइब कर लो। ऑफ कोर्स यूट्यूब है तो it will be free of cost for you, और हम वहां पे भी बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करेंगे। जो बच्चे लाइव पढ़ना चाहते हैं तो we have limited seats available now, क्योंकि बहुत सारे बच्चे ऑलरेडी एनरोल कर चुके हैं। तो आप ये डीसी ऐप आपको डाउनलोड करना है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। डीसी ऐप आपको डाउनलोड करना है, वहां पे आपको स्टोर सेक्शन में जाना है और वहां पे आपको पूरा कोर्स अवेलेबल हो जाएगा। कोई प्रॉब्लम आए तो हमारा टोल फ्री है zero double one four zero eight four eight four eight two, आप कॉल करके डायरेक्टली एनरोल कर सकते हो, ठीक है जी। और जो बच्चे फ्री पढ़ना चाहते हैं I am coming on fifth of April, एक अच्छा प्लान लेके, एक अच्छी तैयारी लेके, और जैसे हमने खूब अच्छे तरीके से ट्वेल्थ में फोड़ा है वैसे ही हम लोग CUET में भी फोड़ेंगे, ठीक है। तो all the very best everyone. मुझे बहुत सारे बच्चों की क्वेरीज आ रही थी और मैं वेकेशंस पे था, आप लोगों ने इंस्टाग्राम पे देखा ही होगा, मैं वहाँ पे, अ, अपने मिनी व्लॉग्स डाल रहा हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है, बच्चों को बहुत प्यार मिल रहा है और बच्चों को भी अच्छा लग रहा है देखने में कि मैं क्या कर रहा हूँ, किस तरीके से डेली बेसिस पे मेहनत करते हैं, क्या-क्या करता हूँ मैं अपनी लाइफ में। तो बहुत अच्छा है, अगर आप लोगों ने कनेक्ट नहीं करा तो करो इंस्टाग्राम पे, आपको भी अच्छा लगेगा। और we have a medium to connect outside our studies as well. पढ़ाई में तो हम कनेक्टेड हैं ही, तो हमारे पास एक और माध्यम भी है जिसमें हम कनेक्ट कर पाएंगे। तो कनेक्ट करो इंस्टाग्राम पे भी, खूब मजा आएगा, ठीक है। Thank you so much guys for joining in. मिलते हैं पाँच तारीख को। लाइव बैच में आ रहे हो तो लाइव में मिल रहे हैं, बातचीत करेंगे, मौज मस्ती करेंगे। यूट्यूब पे आ रहे हो तो यूट्यूब पे मिलेंगे, करेंगे बहुत अच्छे तरीके से, ठीक है। All the very best everyone, I am gonna see you all super soon. Till then see ya, take care, bye bye.